नमस्कार। DEPRESSION के इस लेक्चर में अब हम लोग ट्रीटमेंट के ऑप्शन में, जहां पिछले लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था एंटी डिप्रेसेंट में एसएसआरआई और एसएनआरआई के बारे में, अब हम लोग बात करेंगे ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट और टेट्रासाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स के बारे में। ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट जो ड्रग्स हैं ये कैसे काम करते हैं, फिर हम इसके रिप्रेजेंटेटिव एग्जाम्पल्स के बारे में बात करेंगे। शुरू करते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन से। ये ऐसी ड्रग्स हैं जिनको जो पहले एंटी DEPRESSION के लिए फर्स्ट लाइन ऑफ ड्रग्स थी, अब तो बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं। पहले ये काफ़ी हद तक इन्हीं पर डॉक्टर्स बेस्ड रहते थे, इन्हीं पर आधारित रहते थे। इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन उन न्यूरोट्रांसमीटर्स के रीअपटेक को ब्लॉक करना होता है जो DEPRESSION के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो DEPRESSION में ख़ास तौर पर हमें पता है ना, तीन न्यूरोट्रांसमीटर का लेवल कम होना DEPRESSION के लिए रिस्पॉन्सिबल माना गया है। नॉरएपिनेफ्रिन, डोपामीन और सेरोटोनिन, इनके लेवल को ये बढ़ाने का काम करते हैं क्योंकि ये तीनों के लेवल को बढ़ाते हैं। लेकिन यहाँ पर इस एक्टिविटीज़ के दौरान जब ये रीअपटेक को ब्लॉक करते हैं तो ये कुछ और रिसेप्टर्स को भी ब्लॉक कर देते हैं, जैसे जो इनका साइड इफेक्ट बनेगा, अभी मैं उसके बारे में बताऊंगा। ये ब्लॉक करने में बड़े एक्सपर्ट हैं, तो अल्फा रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देते हैं जिसके कारण हाइपोटेंशन हो जाता है। इसी तरीके से ये एच वन हिस्टामिन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देते हैं जिसके कारण साइड इफेक्ट आते हैं। इसी तरीके से ये डोपामिन का लेवल बढ़ाने के लिए डी टू रिसेप्टर्स को ब्लॉक करते हैं जिसके कारण एक्स्ट्रा पिरामिडल साइड इफेक्ट्स आते हैं। तो वो सारी चीज़ें अभी मैं आपको बताऊंगा। मेरे मेरा कहने का बस मतलब ये था कि अभी तक जो ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स हैं उनका मेजर जो फंक्शन है वो न्यूरोट्रांसमीटर्स के लेवल को बढ़ाना है और इसके लिए वो रीअपटेक करने को रोकते हैं और ख़ास तौर पर ये रिसेप्टर्स को ब्लॉक करते हैं। तो रिसेप्टर्स को जब ये ब्लॉक करते हैं तो इनकी एक्टिविटीज़ बहुत स्पेसिफिक नहीं होती है। ये कुछ मामलों में आ, दूसरे रिसेप्टर्स को भी, हिस्टामिन रिसेप्टर्स को भी ब्लॉक कर देते हैं और ये डोपामिन रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं, लेकिन अनवांटेड तरीके से अगर ये ब्लॉक करते रहे तो साइड इफेक्ट आ जाते हैं। ये अल्फा रिसेप्टर्स को भी ब्लॉक कर देते हैं। खैर, उस चीज़ को अभी हम जब साइड इफेक्ट में चलेंगे तो आपके साथ डिस्कस करेंगे। अभी आप यहाँ पर देखें ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट कौन कौन सी ड्रग्स दी जाती हैं, तो आप समझ लें एमिट्रिप्टाइलिन, इमिप्रामिन। इमिप्रामिन के बारे में पता होना चाहिए कि ये नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस के लिए नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस के लिए <clears throat> दी जाने वाली खास ड्रग है। इसके अलावा डॉक्सिपिन ड्रग भी इसी कैटेगरी में आती है। डेस्पीरा डेसीपीरामीन इसी कैटेगरी की ड्रग है। तो ये एग्जाम्पल कम से कम एमिट्रिप्टाइलिन, इमिप्रामिन, डॉक्सिपिन, डेसी डेसिप्रामिन इन ड्रग्स का नाम हमें पता रहना चाहिए। इनके डोजेज अगर याद रहें तो अच्छी बात है। इनका जो साइड इफ़ेक्ट्स है जो मैंने आपको बताया वो एक्चुअल में साइड इफ़ेक्ट इसलिए होता है क्योंकि ये कुछ और रिसेप्टर्स को भी ब्लॉक कर देते हैं, तो इसलिए इनका साइड इफ़ेक्ट होता है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि ये अल्फ़ा रिसेप्टर्स को ब्लॉक करते हैं इसलिए हाइपोटेंशन हो जाता है। इन इनका एंटीकोलिनर्जिक साइड इफ़ेक्ट्स भी देखा गया है जिसकी वजह से constipation, urinary retention, blurred vision, ये सारी चीज़ें इसी वजह से होती हैं। यहाँ पर वेट गेन इनका एक साइड इफ़ेक्ट है। इसमें दूसरे साइड इफ़ेक्ट्स में जब हम देखते हैं तो फोटोसेंसिटिविटी, कार्डियक फंक्शन भी स्लो डाउन हो जाता है इसमें, तो इस वजह से ये कार्डियक सोडियम चैनल को चूंकि ये ब्लॉक करते हैं इसलिए कार्डियक एबनॉर्मेलिटीज यहाँ पर देखने को मिलती हैं। ड्राई माउथ, नोजिया, ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। इस ड्रग्स को उस समय नहीं देना चाहिए जब पर्सन ग्लूकोमा के हों, क्योंकि इनका जो एंटीकोलिनर्जिक साइड इफ़ेक्ट है उसकी वजह से ये ग्लूकोमा में नहीं दिया जाना चाहिए। इसे एमआई के अगर पेशेंट हैं तो उनमें भी नहीं देना चाहिए क्योंकि कार्डियक फंक्शन को डिप्रेस करते हैं, ये इनका साइड इफ़ेक्ट है। साइकोसिस भी इनकी साइड इफ़ेक्ट है, चूँकि ये ब्रेन की एक्टिविटी को सप्रेस कर सकते हैं कुछ मामलों में, तो इसलिए सीजर की हिस्ट्री अगर है तो भी नहीं देना चाहिए, और अगर माओ इनहिबिटर्स दिए जा रहे हैं तो भी इस ड्रग को नहीं दिया जाना चाहिए। तो चलिए देखते हैं टीसीए में कौन-कौन से ड्रग दिए जाते हैं, उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर एसएनआरआई और एसएसआरआई के एग्जाम्पल्स आपको पता है। एसएसआरआई में फ्लुओक्सेटिन, एसएनआरआई में वेनलाफ्लैक्सिन, आपको पता है ये सारी चीज़ें। वेनलाफ्लैक्सिन क्या करता है? सेरोटोनिन और नॉरएपिनेफ्रिन दोनों के रीअपटेक को इनहिबिट करता है। टीसीए के एग्जाम्पल्स में एमिट्रिप्टाइलिन, ये बहुत ही ख़ास इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, इसको याद रखना है। एट टिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स भी दिए जाते हैं। एट टिपिकल एंटी डिप्रेसेंट से पहले एक बार फिर से जितनी भी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ा है उसको एक बार फिर से इवेलुएट कर लें। मैंने आपको बताया था ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स जो ड्रग्स हैं वो In general serotonin, nor epinephrine और डोपामिन के लेवल को बढ़ाने का काम करते हैं, लेकिन इनका साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। ये एच वन रिसेप्टर को भी ब्लॉक कर देते हैं, जिसकी वजह से सेडेशन होता है, पोस्चरल हाइपोटेंशन होता है। सॉरी, पोस्चरल हाइपोटेंशन नहीं, सेडेशन होगा। एच वन हिस्टामिन रिसेप्टर को ब्लॉक करने की वजह से सेडेशन होगा, वेट गेन होगा। अल्फा वन रिसेप्टर को भी ब्लॉक कर देते हैं, जिसकी वजह से आर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन होने के चांसेस होते हैं। एम वन रिसेप्टर को भी ब्लॉक करते हैं, जिसकी वजह से एंटी कोलिनर्जिक इनके साइड इफेक्ट्स होते हैं। एम वन रिसेप्टर को ब्लॉक करने की वजह से कॉन्स्टिपेशन, ब्लर्ड विजन, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। सोडियम चैनल को ये ब्लॉक करते हैं, जिसकी वजह से एरिथमिया कार्डियक सिम्टम्स होते हैं। तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पर ये डिफरेंट तरीके के इनके जो फीचर्स होते हैं वो बहुत वास्ट लेवल पर न्यूरोट्रांसमीटर को ब्लॉक करने के, न्यूरोट्रांसमीटर के लेवल को बढ़ाने के लिए रिसेप्टर्स को ब्लॉक करके ये अपना एक्टिविटी दिखाते तो हैं, लेकिन जब ये ब्लॉक करते हैं तो एक से ज़्यादा रिसेप्टर ब्लॉक हो जाते हैं, जिसके कारण इनके साइड इफेक्ट होते हैं। एस एस आर आई जो बाद में लाया गया, उसमें देखा गया कि ये सेलेक्टिव था, सिर्फ एक रिसेप्टर के लिए काम करता था, तो इसलिए इसको ज़्यादा प्रेफर किया गया। तो इसमें क्या हुआ, ये यहाँ पर एंटीकोलिनर्जिक साइड इफेक्ट कम बिल्कुल नहीं रहे, क्योंकि anticholinergic side effect M one receptor को ये ब्लॉक नहीं करते थे। इसके अलावा यहाँ पर ये इनके साथ वेट गेन की भी दिक्कत नहीं होती है। हिस्टामिन को ब्लॉक नहीं करते, इसलिए सेडेशन नहीं होगा, सेडेशन इनके साथ नहीं होगा। सोडियम चैनल को ब्लॉक नहीं करते, तो इसलिए सोडियम चैनल को ब्लॉक नहीं करते, कार्डियक फंक्शन इसलिए इसमें प्रभावित नहीं होगा, तो इसलिए एरिथमिया भी नहीं होता है। आप जब देखेंगे गोविंद राय गर्ग की जब किताब, तो उसमें बहुत अच्छे से इस बात को लिखा गया है। मैं एक आपको फ्रेम बना दे रहा हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। अच्छा, अब यहाँ पर बात जब एस एन आर आई की की जाती है तो एस एन आर आई में क्या होता है, ये बेहतर तरीके से काम करते हैं, क्योंकि ये भी सेलेक्टिव हैं, लेकिन ये सीरोटोनिन और नॉन नॉरएपिनेफ्रिन के ही रीअपटेक को करते, तो ये थोड़ा सा और बेहतर हो गए, क्योंकि इसमें दो न्यूरोट्रांसमीटर जो ज़रूरी हैं उनको ब्लॉक किया गया था, बाकी और किसी को ब्लॉक नहीं किया जाता है। तो इस तरीके से हम लोग ये समझ सकते हैं S S R I, S N R I और ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट के यूज़। इसके अलावा माओ इनहिबिटर्स का भी इस्तेमाल होता है। माओ इनहिबिटर्स को थोड़ा समझ लें, उसके बाद मैं सीधे तौर पर चलूँगा एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स को डिस्कस करूँगा। तो यहाँ पर माओ इनहिबिटर्स क्या होते हैं? एक्चुअली क्या होता है, माओ का मतलब होता है mono amine oxidase enzyme. Mono amine oxidase enzyme को इनहिबिट करने वाले। तो मोनो अमीन ऑक्सीडेज एंजाइम जो होते हैं वो करते क्या हैं, माओ करते क्या हैं? माओ एक्चुअली जो ख़ास किस्म के जो न्यूरोट्रांसमीटर नॉर एड्रेनलिन या नॉर एपिनेफ्रिन, सीरोटोनिन और डोपामिन को मेटाबोलाइज करते हैं। अब इसकी दो कैटेगरी है, माओ ए और माओ बी। ये क्लियर कट गोविंद राय में दिया हुआ है। माओ ए सभी को ऑल, माओ ए, ए से आप समझ लें ऑल, सभी को ये मेटाबोलाइज करता है, जबकि माओ बी, बी ब्रेन, तो ये ब्रेन में डोपामीन को मेटाबोलाइज करता है। ये सेंट्रली एक्टिंग होता है माओ बी। लिखा नहीं है, आप इसको इमेजिन करें। इस इमेज में हम देख सकते हैं माओ होता कहां पर है। एक्चुअली जो भी न्यूरोट्रांसमीटर्स रीअपटेक किए जाते हैं उनको मेटाबोलाइज किया जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में। ये माइटोकॉन्ड्रिया में होते हैं माओ, मोनो अमीन ऑक्सीडेज एंजाइम, ये मेटाबोलाइज करते हैं। अब होता क्या है, अगर ये मेटाबोलाइज नहीं करे तो होगा ये कि यहाँ पर रीअपटेक की प्रक्रिया रोक दी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर लगातार न्यूरोट्रांसमीटर का लेवल बढ़ा हुआ होगा, तो रीअपटेक अपने आप इनडायरेक्टली रुक जाएगा, क्योंकि यहाँ पर न्यूरोट्रांसमीटर का लेवल बढ़ा हुआ होगा, तो इसलिए यहाँ न्यूरोट्रांसमीटर अपने आप एकुमुलेट होने लगेंगे। ये तरीका होता है माओ इनहिबिटर्स का। अब ये माओ इनहिबिटर्स यहाँ पर इस मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया को इनहिबिट करते हैं। देखिए एग्जाम्पल के रूप में दिया गया है ना, फेनेल्जिन, मोक्लोबेमाइड, ये ड्रग्स काम करते हैं। मोक्लोबेमाइड के बारे में बात करें तो ये माओ ए है, सभी को इनहिबिट करता है, ये इसका काम होता है। लेकिन यहां समस्या जो आती है उसको भी समझ लें। समस्या जो आती है, ये फेनेल्जिन और मोक्लोबेमाइड का नाम याद रखें, ये non selective non selective MAO inhibitors की कैटेगरी में फेनल्जिन आता है, जबकि moclobemide reversible inhibitor of MAO A की कैटेगरी में आता है। इसको गोविंद राय गर्ग की जब आप बुक्स देखेंगे तो उसमें समझ में आएगा। यहाँ जो इनसे समस्या आती है माओ इनहिबिटर से, वो चीज रिएक्शन की आती है।
चीज रिएक्शन क्या होता है उसको देख लें। Actually cheese, beer, red wine में टायरामिन पाया जाता है। टायरामिन नॉर्मली जब उसे लिया जाता है तो गट की वॉल में और लीवर में इन्हें ऑक्सीडाइज कर दिया जाता है मोनोअमीन ऑक्सीडेज की मदद से। तो इसके कारण टायरामिन ब्लड में बहुत कम रह पाते हैं। तो इसको याद रखना है कि टायरामिन को आमतौर पर गट की वॉल या लीवर में इन्हें मेटाबोलाइज करके इसको ख़त्म कर दिया जाता है। तो इसके कारण टायरामिन ब्लड में बहुत कम आते हैं और इस वजह से इनका जो इनका कोई इफेक्ट हमारी बॉडी पे बहुत ज़्यादा नहीं पड़ता। अब सवाल ये उठता है कि ये टायरामिन है क्या? तो ये टायरामिन सिंपैथोमिमेटिक एक्टिविटी रखता है। ये टायरामिन क्या रखता है? सिंपैथोमिमेटिक एक्टिविटीज रखता है, जिसके कारण टायरामिन का लेवल अगर बढ़ा तो नॉर एड्रेनलिन यहां पर देखें इसका सिक्रेशन बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि टायरामिन सिंपैथोमिमेटिक एक्टिविटीज रखता है। अब होता यह है कि जब हम माओ इनहिबिटर लेते हैं तो गट की वॉल, लीवर या फिर पूरे बॉडी में कहीं पर भी माओ इनहिबिशन की प्रक्रिया देखी जाती है। तो माओ इनहिबिटर्स जब ड्रग दिए जाते हैं तो माओ काम नहीं करेगा, तो माओ टायरामिन को मेटाबोलाइज नहीं करेगा। टायरामिन अगर मेटाबोलाइज नहीं हुआ तो हमारे ब्लड में हाई लेवल पर पड़े रहेंगे और ये सिंपैथोमिमेटिक हैं। और ये कराएंगे क्या? एड्रेनर्जिक न्यूरॉन से नॉर एड्रेनलिन का रिलीज करना बढ़ा देंगे। तो इसके कारण होगा क्या? सिंपैथेटिक एक्टिविटीज हमारी बॉडी की बढ़ जाएगी, हाइपरटेंसिव क्राइसिस हो जाता है। तो माओ इनहिबिटर्स के बारे में गोविंद राय गर्ग की बुक में दिया हुआ है, उसको आप जरूर देख लेंगे। इसके बाद की जो कैटेगरी आती है वो है एंटी एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट्स की। एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट मोनोएमिनर्जिक लेवल को नहीं बढ़ाते हैं या बढ़ा भी सकते हैं, बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक नहीं होते हैं। यानी मोनोएमिनर्जिक मतलब ये सेरोटोनिन, डोपामिन या फिर नॉर एपिनेफ्रिन के लेवल को बढ़ाने का के बजाय ये कुछ और भी रास्ते ये अपनाते हैं। इसमें कई ड्रग हैं, ट्राइजोडोन, इसमें वेनलाफ्लेक्सिन तो नहीं, याद रखें आप मिर्टाजिपिन का नाम, मिर्टाजिपिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
ब्यूप्रोपियोन, ये सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम हैं जिनको हमें याद रखना है। तो एटिपिकल एंटी जो एंटी डिप्रेसेंट्स हैं जिसमें मैंने आपको बताया ब्यूप्रोपियोन, मिर्टाज़ेपिन, इन सभी का नाम आपको याद रखना है क्योंकि ये एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट की कैटेगरी में आते हैं जो कि कई बार पूछ लिया जाता है इस पर बेस्ड क्वेश्चन। तो डिफरेंट तरीके के जो क्वेश्चंस बनते हैं उनको भी हमें ध्यान में रखना है। यहाँ पर सोमैटिक ट्रीटमेंट के तहत इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थियरी दी जाती है। इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थियरी उन पेशेंट्स में ज़्यादा तौर पर दी जाती है जिनमें DEPRESSION के साथ साथ हाई सुसाइडल रिस्क होता है, उनको इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थियरी दी जाती है। ऐसे पर्सन को भी ये थेरेपी दी जाती है जिनमें सुसाइडल टेंडेंसी का अटेम्प्ट्स की हिस्ट्री पता चली हो। सीवियर DEPRESSION अगर स्टूपर के साथ है तो भी इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थियरी थेरेपी देने की ज़रूरत होती है। तो DEPRESSION विद स्टूपर के केसेस में भी एंटी इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी देने की ज़रूरत पड़ती है। और भी थेरेपी हैं, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी है जिसमें हम पर्सन के कॉन्फिडेंस को बढ़ा करके बात करते हैं। इंटरपर्सनल थेरेपी भी होती हैं, आप देखेंगे प्रवीण त्रिपाठी की बुक में दिया गया है, कई तरीके से हैं। इसमें repetitive transcranial magnetic stimulation therapy भी शामिल है, मैग्नेट का इस्तेमाल करके RTMS repetitive transcranial magnetic stimulation therapy भी इसके लिए देखी गई है, इसका भी अपना एक इम्पॉर्टेंस होता है। तो अलग-अलग लेवल पर काम किया गया है और ये ड्रग्स काम करते हैं इसमें नो डाउट। और इसके अलावा वेगल नर्व को स्टिमुलेट करके भी ये देखा गया, इलेक्ट्रोड्स की मदद से वेगल नर्व को स्टिमुलेट करने से भी DEPRESSION को कंट्रोल किया जा सकता है। इसके साथ ही साथ deep vein stimulation, deep brain stimulation therapy भी अपनाई की जाती है। ये प्राइमरली पार्किंसंस डिजीज के पेशेंट्स में किया जाता है और ऐसे पेशेंट्स में भी जिनमें DEPRESSION के चांसेस ज़्यादा तौर पर देखे गए हैं, उनमें डीप ब्रेन स्टिमुलेशन की थेरेपी देखी गई है। यहाँ पर सीजनल अफेक्टेड डिसऑर्डर्स को भी हमें थोड़ा समझ लेना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि विंटर में, यहाँ विंटर के मौसम में जब थेरेपी दी जाती है तो लाइट की प्रेजेंस में, खैर ये सीजनल थेरेपी पे हमें बहुत ज़्यादा बात नहीं करना है। साइकोथेरेपी को हमें ध्यान में रखना होगा। साइकोथेरेपी में मैंने आपको बताया है ना, cognitive behaviour therapy, interpersonal therapy और यहाँ पर अलग अलग तरीके से पर्सन के कॉन्फिडेंस को बढ़ा करके DEPRESSION को ट्रीट करने का प्रयास किया जाता है। तो कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी में आ, क्या करते हैं? इसमें बेसिकली ब्रेन में जो फॉल्टी आइडियाज़ आ रहे हैं, जो फॉल्टी वेज ऑफ थिंकिंग है, उसको ठीक करने की कोशिश की जाती है। तो ये मोस्ट इफेक्टिव साइकोथेरेपिक टेक्निक है DEPRESSION में। तो ये बात पता रहना चाहिए। Most effective psychotherapy in depression कौन है? कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी है। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया इंटरपर्सनल थेरेपी, उसको भी ध्यान में रखना है। इसका भी आ, अपना एक इम्पॉर्टेंस होता है। इंटरपर्सनल थेरेपी में जो रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स होती हैं उसको ध्यान में रखते हुए हम बीमारी के मैनेजमेंट के बारे में सोचते हैं।